हेलो एवरीवन, आज के इस सेशन में सबसे पहले तो एक अमेजिंग मोटिवेशन के साथ कि NTSE exam में हम होंगे कामयाब के साथ इस सेशन में हम NTSE biology के chapter diversity in living organisms का एक और नया टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं and that is kingdom Monera. देखो ऐसा है कि प्रीवियस सेशन में हमने अपने चैप्टर का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर किया था। कौन सा? हायरार्की ऑफ क्लासिफिकेशन, जहां पर हमने ये सीखा था कि किस तरीके से विटेकर ने सभी लिविंग ऑर्गेनिजम्स को पांच किंगडम में क्लासिफाई कर दिया। और वो पांच किंगडम्स कौन-कौन से थे? तो kingdom Monera, kingdom Protista, kingdom Fungi, kingdom Plantae and kingdom Animalia, है ना। तो विटेकर ने क्या करा, इन जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं उन सभी को पांच किंगडम्स में क्लासिफाई कर दिया था। और आज के इस सेशन में हम क्या करेंगे, फर्स्ट किंगडम डिस्कस करेंगे। और वो फर्स्ट किंगडम कौन सा होगा? अरे यही वाला, kingdom Monera. So I hope कि आज के सेशन का जो टारगेट है वो सभी को एकदम क्लियर है। तो अब एक काम करते हैं ना, जल्दी से सेशन को स्टार्ट कर लेते हैं। So this is Vibhuti Khare, welcome to Magnet Brains, जहां पर आपको सभी चैप्टर्स के वीडियो लेक्चर्स मिलते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। यानी कि Magnet Brains में आपको दो चैप्टर्स पढ़ने के बाद किसी भी तरह का पेमेंट करने की या पैकेज परचेज करने की रिक्वायरमेंट बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि Magnet Brains आप सब तक पहुंचा रहा है क्वालिटी एजुकेशन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो इसी अच्छी बात से हम स्टार्ट कर लेते हैं आज का हमारा ये बहुत ही इंटरेस्टिंग सा सेशन। तो चलिए आज के सेशन की कहानी हम शुरू करते हैं और पढ़ते हैं kingdom monera को। अब देखो यहाँ पे क्या लिखा गया है, kingdom Monera includes the most ancient, the smallest, the simplest and the most plentiful prokaryotes. क्या मतलब हुआ इस स्टेटमेंट का? तो बेसिकली इस स्टेटमेंट में आपको ये समझाने की कोशिश की जा रही है कि kingdom monera में आपको किस तरह के ऑर्गेनिजम्स मिलने वाले हैं। देखो हर एक किंगडम में आपको ऑर्गेनिजम्स तो मिलेंगे ही, उसमें कोई नई बात नहीं है, लेकिन यहाँ पर आपको ये समझाने की कोशिश की जा रही है कि kingdom monera में आपको किस तरह के ऑर्गेनिजम्स मिलेंगे। तो सीधी सी बात है कि kingdom monera में, ध्यान से सुनना, kingdom monera में आपको मिलेंगे प्रोकैरियोट्स, ठीक है ना। तो आज के बाद अगर सवाल आ जाए या अगर आपसे कोई पूछ ले कि जरा बताओ कि kingdom monera में कौन से ऑर्गेनिजम्स पाए जाते हैं, तो आपको बोलना पड़ेगा कि भाई kingdom monera में हमको मिलते हैं प्रोकैरियोट्स। और प्रोकैरियोट्स क्या होते हैं?
वो वाले ऑर्गेनिजम्स जिनमें कि प्रोकैरियोटिक सेल्स होते हैं, ठीक है, वो वाले ऑर्गेनिजम्स जिनमें कि प्रोकैरियोटिक सेल्स होते हैं उन्हीं को हम बोलते हैं क्या, प्रोकैरियोट्स। अब देखो वैसा है कि प्रोकैरियोटिक सेल, यूकैरियोटिक सेल, इन दोनों के ही ऊपर हम अपने प्रीवियस चैप्टर से बात करते हुए चले आ रहे हैं, है ना। अगर मैं आपको बोलूं कि देखो मेरे पास ना एक सेल है, मैंने आपसे क्या बोला कि मेरे पास एक सेल है और उस सेल की खास बात यह है कि सेल का जो न्यूक्लियस है ना, सेल का जो न्यूक्लियस है वो वेल डिफाइंड नहीं है। मेरी बात को ध्यान से सुनना और समझने की कोशिश करना कि मैंने आपसे बोला कि मेरे पास एक सेल है और उस सेल की खास बात यह है कि उस सेल का जो न्यूक्लियस है वो वेल डिफाइंड नहीं है। अब वेल डिफाइंड न्यूक्लियस ना होने का मतलब क्या है, ये हम सबको पता है कि न्यूक्लियस के अराउंड या न्यूक्लियस को एनक्लोज करने के लिए क्या होता है, अरे न्यूक्लियर एनवेलप होता है कि नहीं होता है? भाई सेल के सारे कंपोनेंट्स हमने पढ़े कि नहीं पढ़े हैं अपने प्रीवियस चैप्टर में, सेल एंड टिश्यूज वाले चैप्टर में। तो वहां पे हमने ये सीखा था कि न्यूक्लियस को, सेल के न्यूक्लियस को एनक्लोज करने के लिए क्या होता है, न्यूक्लियर एनवेलप होता है। तो मैंने आपसे ये बोला कि देखो मेरे पास एक ऐसा सेल है, मेरे पास सेल तो है, ऐसा नहीं कि मेरे पास सेल ही नहीं है, है ना, मेरे पास एक सेल तो है और उस सेल की खास बात यह है कि उसका जो न्यूक्लियस है वो वेल डिफाइंड नहीं है। और वेल डिफाइंड न्यूक्लियस ना होने का मतलब क्या है कि न्यूक्लियस के पास उसका न्यूक्लियर एनवेलप ही नहीं है। यानी कि मेरे पास एक ऐसा सेल है जिसके न्यूक्लियस के पास न्यूक्लियर एनवेलप ही नहीं है। आई बात समझ में? मेरे पास एक ऐसा सेल है जिसके न्यूक्लियस के पास, मेरे पास एक ऐसा सेल है जिसके न्यूक्लियस के पास उसका न्यूक्लियर एनवेलप ही नहीं है। तो एक बात बताओ, बिना न्यूक्लियर एनवेलप के क्या न्यूक्लियस को, सेल के न्यूक्लियस को डेफिनेशन मिल पाएगी क्या? बिना न्यूक्लियर एनवेलप के सेल के न्यूक्लियस को एक प्रॉपर डेफिनेशन मिल पाएगी क्या? ऑब्वियसली नहीं मिल पाएगी। इसको मैंने आपको ऐसे समझाया था कि देखो ये क्या है, एक सेल है और ये देखो सेल का क्या है, न्यूक्लियस है, ठीक है ना। इस चीज को मैंने आपको ऐसे समझाया था कि देखो बच्चों ये क्या है, एक सेल है, ये क्या है, एक सेल है, और देखो सेल के अंदर आपको न्यूक्लियस भी नजर आ रहा होगा। तो आप बोलोगे कि मैम एक मिनट रुक जाओ, सेल तो हमको नजर आ रहा है, इसमें कोई शक की बात नहीं है, है ना। आप मुझसे बोलोगे कि मैम सेल तो नजर आ रहा है लेकिन सेल के अंदर का जो न्यूक्लियस है वो हमको नजर नहीं आ रहा। तो मैं आपसे बोलूंगी नहीं, ठीक से देखो, मैंने तो सब कुछ ड्रॉ किया है यहाँ पे, मैंने यहाँ पे सेल भी बनाया है, और न्यूक्लियस भी बनाया है, तो आपको दिखना चाहिए। तो आप फिर से मुझसे बोलोगे कि मैम हमको सेल तो दिख रहा है, ये देखो सेल की जो सेल मेम्ब्रेन है वो भी हमको दिखाई दे रही है, लेकिन सेल के अंदर जो न्यूक्लियस है वो हमको नजर नहीं आ रहा। लेकिन हाँ, न्यूक्लियस का जो न्यूक्लियर मटेरियल है वो हमको दिख रहा है। ये जो यहाँ पर मैंने कलरफुल बनाया है ना, ये ये पूरा क्या है, न्यूक्लियस का न्यूक्लियर मटेरियल। तो यहाँ पर मैंने सुंदर सा सेल ड्रॉ किया था और मैंने आपसे बोला था कि देखो ये सेल है और सेल का न्यूक्लियस है। तो आपने क्लियरली मुझसे बोल दिया कि नहीं मैम, सेल तो हमको दिखाई दे रहा है लेकिन सेल के अंदर का जो न्यूक्लियस है वो हमको नहीं नजर आ रहा, लेकिन हाँ न्यूक्लियस का जो न्यूक्लियर मटेरियल है वो जरूर हमको दिख रहा है। अच्छा, अब अगर एक मैं काम करूं, मतलब मैं ही कर रही हूं वो काम, ठीक है ना, और वो काम क्या है, वो ये है। क्या किया मैंने, मैंने न्यूक्लियस को एनक्लोज करने वाला न्यूक्लियर एनवलप बना दिया। मैंने यहाँ पे क्या किया, यहाँ पर मैंने न्यूक्लियस को एनक्लोज करने वाला जो न्यूक्लियर एनवलप है वो बना दिया है। तो ये क्या बन चुका है, ये आ चुका है न्यूक्लियर एनवलप। तो अब एक बात बताओ, क्या अब आपको एक न्यूक्लियस, सेल का न्यूक्लियस दिखाई दे रहा है? तो आप बोलोगे कि हाँ हाँ मैम अब नजर आ रहा है। देखो ये सेल है और सेल के अंदर यहाँ पे हमको क्या नजर आ रहा है, सुंदर सा प्यारा सा न्यूक्लियस। सुंदर सा प्यारा सा न्यूक्लियस मतलब क्या? अरे बायोलॉजी की भाषा में वापस आ जाओ ना। सुंदर सा प्यारा सा न्यूक्लियस का मतलब ये है कि वेल डिफाइंड न्यूक्लियस आपको यहाँ पे नजर आ रहा है। तो ये जो वेल डिफाइंड न्यूक्लियस आपको नजर आ रहा है, ये पहले क्यों नहीं आ रहा था नजर? वो इसलिए क्योंकि हमने पहले न्यूक्लियर एनवलप ही नहीं बनाई थी। इसका मतलब ये हम समझ सकते हैं कि न्यूक्लियर एनवलप ही न्यूक्लियस को एक प्रॉपर डेफिनेशन प्रोवाइड करती है। जैसे कि सेल मेम्ब्रेन जो है वो एक सेल को डेफिनेशन प्रोवाइड करती है कि अगर मैं बोलूं कि देखो ये क्या है, सेल है, और वो ये क्या है, सेल के अंदर का न्यूक्लियस है, तो आप बोलोगे कि मैम एक मिनट रुक जाओ, सेल का न्यूक्लियस तो हमको दिखाई दे रहा है लेकिन सेल ही कहाँ है? तो मैं बोलूंगी अरे देखो ना है तो, तो आप बोलोगे कि मैम कहाँ है, मैं बोल रही हूँ है, सेल है, उसका न्यूक्लियस है। तो आप बोलोगे कि मैम न्यूक्लियस तो है लेकिन सेल कहाँ है, सेल नहीं दिख रहा। क्यों नहीं दिख रहा? क्योंकि सेल को, क्योंकि सेल को सराउंड करने वाली, सेल को सराउंड करने वाली या सेल को एनक्लोज करने वाली या to be more specific cell को एक प्रॉपर डेफिनेशन वाली सेल मेम्ब्रेन ही मैंने गायब कर दी थी, तो इसलिए आपको सेल दिखाई नहीं दे रहा था। सिमिलरली न्यूक्लियस के अराउंड जब हम उसका न्यूक्लियर एनवेलप ड्रॉ कर देते हैं तो।
हमको एक वेल डिफाइंड न्यूक्लियस मिल जाता है। तो सीधी सी बात है, न्यूक्लियस का जो न्यूक्लियर एनवेलप है वो न्यूक्लियस को एक प्रॉपर डेफिनेशन प्रोवाइड करता है, और अगर न्यूक्लियर एनवेलप नहीं है तो न्यूक्लियस को डेफिनेशन नहीं मिलेगी, और अगर डेफिनेशन नहीं मिलेगी तो उसको हम क्या बोलते हैं कि ये वेल डिफाइंड न्यूक्लियस नहीं है। और वेल डिफाइंड न्यूक्लियस मतलब अगर वेल डिफाइंड न्यूक्लियस नहीं है तो ये नहीं है को कौन सा वर्ड हम देते हैं भाई? ऐसा नहीं है कि न्यूक्लियर मटेरियल नहीं है, लेकिन वेल डिफाइंड न्यूक्लियस नहीं है, तो उसको हम क्या बोलते हैं? उसका एक अलग से नाम होता है। क्या नाम होता है? न्यूक्लियोइड होता है। तो सीधी सी बात है, जिस सेल की मैं आपसे बात कर रही थी कि देखो मेरे पास एक सेल है जिसके न्यूक्लियस के अराउंड न्यूक्लियर एनवेलप ही नहीं है, इसका मतलब क्या कि उस सेल में न्यूक्लियस नहीं है, उस सेल में न्यूक्लियोइड है। तो ऐसा सेल जिसमें कि वेल डिफाइंड न्यूक्लियस नहीं होता है उसी को हम बोलते हैं क्या? प्रोकैरियोटिक सेल। और वो वाला सेल जिसमें कि वेल डिफाइंड न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है उसको हम बोलते हैं यूकैरियोटिक सेल। तो ये बहुत ही बेसिक डिफरेंस है, सबको पता होना चाहिए। प्रोकैरियोटिक सेल में वेल डिफाइंड न्यूक्लियस नहीं होता है, न्यूक्लियर एनवेलप नहीं होता है, तो वहां पर हम न्यूक्लियोइड बोलते हैं। और यूकैरियोटिक सेल में वेल डिफाइंड न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है, ठीक है ना। क्या सिर्फ यही एक बेसिक डिफरेंस है? नहीं, सेल ऑर्गेनल्स का भी तो डिफरेंस है। प्रोकैरियोटिक सेल में राइबोसोम्स ही होते हैं, इसके अलावा जो तमाम सारे हमने सेल ऑर्गेनल्स पढ़े हैं ना, माइटोकॉन्ड्रिया, गोल्जी बॉडी, ये सब नहीं होता है। लेकिन यूकैरियोटिक सेल्स में, यूकैरियोटिक सेल में तो भाई इतने सारे सब तरह के सेल ऑर्गेनल्स पाए जाते हैं, लेकिन प्रोकैरियोटिक सेल में इनके आप बोल सकते हो कि न्यूक्लियोइड होता है और राइबोसोम्स होते हैं, इसके अलावा ज़्यादा कुछ पाया नहीं जाता। इसका मतलब क्या कि जो प्रोकैरियोटिक सेल है ना वो बहुत ही बेसिक सेल होता है। वो वाले ऑर्गेनिजम्स जो कि सबसे पहले आए थे अर्थ पर रहने के लिए, तो जाहिर सी बात है वो बहुत ही पुराने ज़माने के ऑर्गेनिजम्स थे, तो इतने पुराने ज़माने के ऑर्गेनिजम्स में पुराने ज़माने के ही सेल्स पाए जाएंगे। और पुराने ज़माने के सेल्स क्या होते हैं? अरे यही प्रोकैरियोटिक सेल। देखो देखो जो चीज़ पुरानी होती है ना वो बहुत ही बेसिक होती है, वो बहुत ही सिंपल होती है। तो वो वाले ऑर्गेनिजम्स जो कि प्रिमिटिव हैं उनमें पुराने ज़माने के सेल्स ही होते हैं। कौन से? प्रोकैरियोटिक सेल्स। आजकल के टाइम पे जो ऑर्गेनिजम्स मिलते हैं वो कॉम्प्लेक्स होते हैं। वो कॉम्प्लेक्स क्यों है? क्योंकि उनके अंदर कॉम्प्लेक्स सेल्स है। कॉम्प्लेक्स सेल्स बोले तो अरे यूकैरियोटिक सेल्स, ठीक है ना। तो kingdom monera की खास बात क्या है कि इस किंगडम में सारे क्या आते हैं? प्रोकैरियोट्स ही आते हैं। जितने भी ऑर्गेनिजम्स आएंगे इस किंगडम में उन सभी ऑर्गेनिजम्स के पास प्रोकैरियोटिक सेल्स ही होते हैं, यानी कि प्रिमिटिव टाइप के सेल्स ही होते हैं।
तो ये तो हमें समझ में आ गया, लेकिन यहाँ पर जो प्रोकैरियोट्स हैं उनकी भी कुछ खास बात दी गई है। kingdom monera में प्रोकैरियोट्स तो मिलेंगे, लेकिन उन प्रोकैरियोट्स की खास बात कुछ दी गई है। क्या दी गई है? देखो यहाँ पे, kingdom Monera includes the most ancient, most ancient मतलब क्या, सबसे पुराने, द स्मॉलेस्ट सबसे छोटे, द सिंपलेस्ट सबसे आसान, सबसे basic, and the most plentiful, plentiful मतलब कि बहुत, मतलब अबंडेंट, बहुत सारे, अच्छे खासे नंबर, मतलब क्वांटिटी बहुत ज्यादा हो, उसे हम बोलते हैं क्या, प्लेंटीफुल। प्रोकैरियोट्स मतलब ऐसा नहीं है कि दो तीन प्रोकैरियोट्स आ गए, नहीं, बहुत सारे प्रोकैरियोट्स आते हैं कहाँ, kingdom monera में। और ये जो प्रोकैरियोट्स हैं ये बहुत छोटे हैं, ये बहुत सिंपल हैं। सिंपल क्यों है? अरे यार बताया तो मैंने कि प्रोकैरियोटिक, प्रोकैरियोट्स वो होते हैं, है ना, प्रोकैरियोट्स वो होते हैं जिनमें कि प्रोकैरियोटिक सेल्स पाए जाते हैं। और प्रोकैरियोटिक सेल्स तो खुद ही में क्या होते हैं, बहुत ही प्रिमिटिव टाइप के सेल्स होते हैं ना, जो चीज़ पुरानी होती है वो एकदम बेसिक होती है। तो प्रोकैरियोटिक सेल्स खुद ही बहुत ही प्रिमिटिव हैं, बहुत ही बेसिक हैं। तो ये सेल्स, प्रोकैरियोटिक सेल्स मिल करके जो ऑर्गेनिज्म बनाते हैं प्रोकैरियोट, वो खुद कैसा होता है, वो भी सिंपल ही होता है। तो जो kingdom monera है इसमें जो प्रोकैरियोट्स आते हैं, ये प्रोकैरियोट्स बहुत पुराने हैं, मोस्ट एंशिएंट हैं, बहुत छोटे हैं, इसके अलावा बहुत ही आप बोल सकते हो कि सिंपलेस्ट हैं एंड मोस्ट प्लेंटीफुल, यानी कि अच्छी खासी क्वांटिटी में, ऐसा नहीं कि थोड़े बहुत आ गए, नहीं, अच्छे खासे क्वांटिटी में। The organisms are most primitive. और ये ऑर्गेनिजम्स कैसे हैं भाई, जब यहाँ पे हमने बोल दिया कि मोस्ट एंशिएंट है, सबसे पुराने हैं, देखा जाए तो इस kingdom monera में वो ऑर्गेनिजम्स आते हैं जो कि इस प्लेनेट अर्थ पर सबसे पहले रहने आए थे। तो अब आप खुद ही समझ सकते हो कि अर्थ ही कितनी पुरानी है और इस पर भी रहने के लिए जो ऑर्गेनिज्म सबसे पहले आए होंगे वो भी कितने पुराने होंगे। तो इसीलिए यहाँ पे बार बार बोला जा रहा है कि भाई इस kingdom monera में एंशिएंट ऑर्गेनिजम्स हैं, एंशिएंट आप बोल सकते हो कि प्रोकैरियोट्स हैं, है ना। तो these organisms are most primitive, बहुत पुराने हैं ये organisms. They were the first inhabitants of the earth. जैसे कि मैंने आपको बताया कि यही सबसे पहले प्लेनेट अर्थ पर रहने के लिए आए थे। तो ये क्या है, they are the, they were the first inhabitants of the earth and they still continue to flourish. और ऐसा नहीं है कि सबसे पहले अर्थ पर रहने के लिए आए थे तो अब नहीं आते, मतलब अब नहीं एग्जिस्ट करते, अभी भी एग्जिस्ट करते हैं and still continue to flourish. तो बेसिकली यहाँ पर kingdom monera में जो ऑर्गेनिजम्स आ रहे हैं उन ऑर्गेनिजम्स की खास बात यहाँ पे आपको दी गई है कि पहली बात तो ये है कि kingdom monera में, kingdom monera में प्रोकैरियोट्स आते हैं। kingdom monera में कौन आते हैं? प्रोकैरियोट्स आते हैं। और ये प्रोकैरियोट्स भी अच्छी खासी क्वांटिटी में आते हैं, प्लेंटीफुल प्रोकैरियोट्स। ये नहीं कि थोड़े बहुत प्रोकैरियोट्स आ गए तो उनका उठा करके एक किंगडम बना दिया ना, बहुत सारे प्रोकैरियोट्स आते हैं।
ये प्रोकैरियोट्स क्या हैं? मोस्ट एंशियंट हैं, बहुत पुराने हैं। इनफैक्ट आप बोल सकते हो कि ये फर्स्ट इनहेबिटेंट हैं प्लेनेट अर्थ के। सबसे पहले यही, यही प्रोकैरियोट्स अर्थ प्लेनेट पर आए थे, मतलब जीने के लिए, सर्वाइव करने के लिए, है ना। तो kingdom monera में जो प्रोकैरियोट्स आते हैं ना, ये प्रोकैरियोट्स सबसे पहले आए थे अर्थ पर रहने के लिए, तब भी एग्जिस्ट करते थे और आज भी एग्जिस्ट कर रहे हैं। बहुत छोटे होते हैं और बहुत सिंपलेस्ट होते हैं। सिंपलेस्ट क्यों है? क्योंकि इनमें प्रोकैरियोटिक सेल है, जो कि खुद में ही क्या है, प्रिमिटिव और सिंपलेस्ट सेल है। आगे पढ़ते हैं। Carl Woese in 1994 has divided kingdom Monera into Archaebacteria and Eubacteria. कि फिर कार्ल वूज ने क्या करा, 1994 में kingdom monera को आप बोल सकते हो कि आर्की बैक्टीरिया और you bacteria में डिवाइड कर दिया। अब बेसिकली हम क्या पढ़ने वाले हैं, kingdom monera में जो ऑर्गेनिजम्स आते हैं उनको हम मोनेरन्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मोनेरन्स, है ना। तो इन मोनेरन्स की हम कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़ लेते हैं, अच्छा लगेगा आपको पढ़ के। चलो पढ़ लेते हैं। The organisms are mostly unicellular. Organisms क्या होते हैं? मोस्टली यूनिसेलुलर होते हैं। मतलब कि एक ऑर्गेनिज्म की बॉडी को बनाने के लिए एक ही सेल चाहिए होता है, है ना। तो किंगडम, देखो मैं आपको बता रही हूँ ना कि kingdom monera में जो ऑर्गेनिजम्स आए थे, जो प्रोकैरियोट्स आए थे, अब हमको पता चल गया है कि कौन से ऑर्गेनिजम्स आए थे, तो हम क्यों ना हम स्पेसिफिकली, अ, यही इस्तेमाल करें ताकि बोलते बोलते याद हो जाए। तो kingdom monera में, अ, प्रोकैरियोट्स आते हैं और ये वो प्रोकैरियोट्स हैं जो कि सबसे पहले अर्थ पर रहने के लिए आए थे। तो जाहिर सी बात है जो ऑर्गेनिजम्स सबसे पहले अर्थ पर रहने के लिए आए होंगे उनका स्ट्रक्चर काफ़ी सिंपल रहा होगा, काफ़ी आप बोल सकते हो कि बेसिक रहा होगा, ज़्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं रहा होगा। भाई अगर हम अपने आप को देखें तो हम बहुत, हमारा जो स्ट्रक्चर है, हमारी जो you know body है वो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है, लेकिन वो वाले ऑर्गेनिजम्स जो कि प्लेनेट अर्थ पर सबसे पहले रहने के लिए आए थे वो इतने कॉम्प्लेक्स नहीं रहे होंगे, वो एकदम सिंपल टाइप के रहे होंगे। क्यों? क्योंकि उनको बनाने के लिए जो सेल्स लगे हैं वो खुद कैसे हैं, बहुत ही सिंपल टाइप के हैं, प्रोकैरियोटिक सेल्स हैं। तो यहाँ पे यही बोला गया है कि, अ, अच्छा, जैसे कि मैंने आपको बताया कि हाँ, अ, जो प्रो-, अ, kingdom monera में जो प्रोकैरियोट्स आते हैं वो सबसे पुराने हैं, मोस्ट एंशियंट हैं, सबसे पहले प्लेनेट अर्थ पर रहने के लिए आए थे। तो जाहिर सी बात है वो जो प्रोकैरियोट्स हैं, है ना, वो जो प्रो-, प्रोकैरियोट्स हैं वो बहुत ही कैसे हैं, अ, सिंपल से हैं। अब सिंपल है इसका मतलब क्या, सिंपल क्यों है? क्योंकि प्रोकैरियोटिक सेल्स पाए जाते हैं। इसके अलावा सिंपल क्यों है? क्योंकि एक ऑर्गेनिज्म की बॉडी को बनाने के लिए केवल एक ही सेल लगा है। ऐसा नहीं कि बहुत सारे, मतलब एक ऑर्गेनिज्म की बॉडी में बहुत सारे सेल्स हैं। देखो जैसे जैसे ऑर्गेनिज्म की, ये मैंने आपको पहले भी बताया है कि जैसे जैसे ऑर्गेनिज्म की बॉडी में नंबर ऑफ सेल्स इंक्रीज होते जाते हैं, जैसे कि अगर हम, अगर हम अपनी बात करें और अगर हम कंपेयर करें अपने आप को एक बैक्टीरिया के साथ, तो बैक्टीरिया की बॉडी में तो ले दे करके एक ही सेल होता है, bacterium to be more specific, है ना। तो बैक्टीरियम की बॉडी में तो केवल एक ही सेल होता है और, और हमारी बॉडी में तो millions and trillions of cells होते हैं। तो बैक्टीरियम और हमारी बॉडी में आपको बहुत सारे डिफरेंसेस नज़र आएंगे कि हमारी बॉडी बहुत कॉम्प्लेक्स है, उसकी बॉडी बैक्टीरियम की बॉडी बहुत ही सिंपल होती है। क्यों? अरे एक ही सेल है ना, तो एक ही सेल क्या करेगा, सारे काम करेगा, ज़्यादा जो है ना किचकिच करने की ज़रूरत ही नहीं है। लेकिन हमारी बॉडी में तो जाने कितने सारे सेल्स होते हैं। तो कुल मिलाकर के आप बोल सकते हो कि अगर हम बोल रहे हैं कि kingdom monera में जो प्रोकैरियोट्स आते हैं वो प्रोकैरियोट्स कैसे हैं, सिंपलेस्ट हैं। तो सिंपलेस्ट क्यों है? क्योंकि पहली बात तो ये कि उन प्रोकैरियोट्स में प्रोकैरियोटिक सेल्स पाए जाते हैं, और दूसरी बात ये कि अधिकतर जो प्रोकैरियोट्स हैं वो कैसे हैं, यूनिसेलुलर हैं, यानी कि उनकी बॉडी को अधिकतर ऑर्गेनिजम्स ऐसे हैं kingdom monera के जिनकी बॉडी को बनाने के लिए केवल एक ही एक सेल लगा है, यानी कि मोस्टली कैसे होते हैं ये यूनिसेलुलर होते हैं। The cyanobacteria are however filamentous. लेकिन अगर हम बात करेंगे साइनोबैक्टीरिया की, जिसको कि हम ब्लू ग्रीन अलगी भी बोलते हैं, ये कैसा होता है, फिलामेंटस होता है। अब फिलामेंटस का मतलब क्या है? अब आप बोलोगे कि मैम एक ऐसा ऑर्गेनिज्म जिसमें कि फिलामेंट हो, बात तो सही है, लेकिन क्या आपको पता है कि ये फिलामेंट कैसे बनते हैं? तो फिलामेंट आप बोल सकते हो कि बहुत सारे सेल के आ, मतलब बहुत सारे सेल्स को जो है ना एक सीरीज में आप ज्वाइन कर दो। जैसे कि यहाँ पर आपको एक इमेज नजर आ रही होगी, इस इमेज में आप देख सकते हो कि अगर मैं बात करूं किसकी, इस पर्टिकुलर फिलामेंट की, है ना, अगर मैं बात करूं इस पर्टिकुलर फिलामेंट की, तो ये क्या है, एक फिलामेंट है। और इस फिलामेंट में आपको नजर आ रहा होगा कि बहुत सारे सेल्स कैसे हैं, सीरीज में अरेंज्ड हैं। देखो ना, एक सेल, दो सेल, तीन, ये वाला सेल, ये वाला, ये वाला, है ना। तो बहुत सारे सेल्स कैसे हैं, सीरीज में अरेंज्ड हैं। तो देखा जाए तो kingdom monera में जो ऑर्गेनिजम्स आते हैं वो मोस्टली कैसे होते हैं, यूनिसेलुलर ही होते हैं। लेकिन जो साइनोबैक्टीरिया है वो फिलामेंटस होता है, यानी कि फिलामेंटस बॉडी होती है, और फिलामेंटस बॉडी को बनाने के लिए बहुत सारे सेल्स आप बोल सकते हो कि एक सीरीज में आकर के ज्वाइन हो जाते हैं। जैसे कि यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पे आपको बहुत सारे फिलामेंट्स नजर आ रहे होंगे, और इन सभी फिलामेंट्स में क्या है, बहुत सारे सेल्स अरेंज हैं सीरीज में। They do not have a definite nucleus. Obviously बात है, जब हमने पहले ही बोल दिया है कि जो kingdom monera है उसमें प्रोकैरियोट्स आते हैं और प्रोकैरियोट्स वो होते हैं जिनके पास प्रोकैरियोटिक सेल होता है, तो जाहिर सी बात है इन ऑर्गेनिजम्स में जो डेफिनेट न्यूक्लियस है वो नहीं होगा, वेल डिफाइंड न्यूक्लियस नहीं होगा, क्या होगा, न्यूक्लियोइड होगा।
The genetic material is circular double stranded helical DNA, है ना। जो जेनेटिक मटेरियल है वो क्या होता है, सर्कुलर होता है और डीएनए होता है। Not enclosed by the nuclear envelope. Well defined nucleus ना होने का मतलब हम सबको पता चल गया है कि न्यूक्लियर एनवेलप नहीं होगा। Such organism which do not have a definite nucleus are called prokaryotic. ये भी हमको समझ में आ गया। चलो आगे बढ़ते हैं। The cytoplasm of organisms is devoid of membrane bound organelles. और साइटो, भाई केवल ये डिफरेंस थोड़ी ना होता है प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक सेल में कि सिर्फ न्यूक्लियस का डिफरेंस है। इसके अलावा भी, न्यूक्लियस के अलावा भी सेल ऑर्गेनल्स में भी तो डिफरेंस होता है। तो जो प्रोकैरियोटिक, अ, सेल होता है या जो प्रोकैरियोट्स होते हैं, है ना, उनकी बॉडी में, या आप ये बोल सकते हो कि प्रोकैरियोटिक सेल में न्यूक्लियस तो होता नहीं है प्रॉपर वाला, न्यूक्लियोइड होता है। इसके अलावा बहुत सारे सेल ऑर्गेनल्स, अ, जो कि साइटोप्लाज्म में प्रेजेंट होने चाहिए वो भी नहीं होते हैं। So the cytoplasm of organisms is devoid of membrane bound organelles जैसे कि mitochondria, plastids, Golgi apparatus, lysosomes, endoplasmic reticulum, centrosome etcetera are lacking. However ribosomes are present. तो राइबोसोम्स, भाई राइबोसोम्स को तो काम होता है क्या, प्रोटीन बनाना, तो प्रोटीन तो चाहिए ना किसी भी सेल को, तो इसीलिए राइबोसोम्स प्रेजेंट होते हैं। भले ही प्रोकैरियोटिक सेल कितना भी प्रिमिटिव क्यों ना हो, कितना भी सिंपल क्यों ना हो, लेकिन राइबोसोम्स तो होंगे ही होंगे। Cell wall is generally present, some of, some of prokaryotes do not have cell wall. तो जनरली आप बोल सकते हो कि जो हमारे मोनेरन्स हैं उनमें, अ, जो सेल वॉल है उनके सेल में वो प्रेजेंट होती है, लेकिन कुछ कुछ प्रोकैरियोट्स ऐसे भी हैं जिनमें कि सेल वॉल नहीं होती। जैसे कि आप पे आपको एक अच्छी सी पिक्चर दिखाई दे रही होगी, है ना। ये क्या है, एक बेसिक प्रोकैरियोटिक सेल ही है। इस प्रोकैरियोटिक सेल में आप देख सकते हो कि ये क्या है, अच्छा सा साइटोप्लाज्म है, है ना। यहाँ पर आपको न्यूक्लियोइड नजर आ रहा है, फिर देखो यहाँ पे आपको सेल वॉल भी नजर आ रही है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी नजर आ रही है। भाई सेल वॉल का मतलब ये थोड़ी ना है कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन नहीं होगी, अरे बिल्कुल होगी। सबसे ऊपर होगी सेल वॉल, फिर अंदर होगी क्या, प्लाज्मा मेम्ब्रेन। ये न्यूक्लियोइड है, ये साइटोप्लाज्म है, और साइटोप्लाज्म में आपको क्या दिखाई देंगे, राइबोसोम्स भी नजर आएंगे, ठीक है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। The mode of nutrition of organisms in this group can be either. अच्छा, अब जो मोड ऑफ न्यूट्रिशन है, जो हमारे मोनेरन्स हैं, मतलब कि kingdom monera में जो ऑर्गेनिजम्स आते हैं, उनका मोड ऑफ न्यूट्रिशन क्या हो सकता है? ऑटोट्रॉपिक भी हो सकते हैं और हेटेरोट्रॉपिक भी हो सकते हैं। ऑटोट्रॉपिक बोले तो अपना खाना खुद सिंथेसाइज कर सकते हैं ना, that is synthesize their own food by कैसे, फोटोसिंथेसिस से। भाई अपना खाना खुद सिंथेसाइज करने की बारी आती है तो फोटोसिंथेसिस ही होती है। इसके अलावा हेटेरोट्रॉपिक भी हो सकते हैं, यानी कि एनवायरनमेंट पे डिपेंडेंट होंगे अपने खाने के लिए। सो हेटेरोट्रॉपिक का मतलब क्या होता है, that is get their organic food from the environment, environment से ही उनको अपना ऑर्गेनिक खाना मिल जाएगा।
Single stranded flagella are present in many monerans. देखो यहाँ पे ये जो हम डायग्राम देख रहे थे, इस डायग्राम में आपको एक लंबी सी पूंछ नजर आ रही होगी, है ना। इस डायग्राम में आपको एक लंबी सी पूंछ नजर आ रही होगी। इस पूंछ को ही हम क्या बोलते हैं, इस पूंछ को ही हम बोलते हैं फ्लैजेलम। मतलब अगर सिंगल स्ट्रैंड है, सिंगल स्ट्रैंड है तो इसको हम क्या बोलते हैं, फ्लैजेलम बोलते हैं, ठीक है ना। और इसका प्लूरल क्या होता है, फ्लैजेला। तो single stranded flagella are present in बहुत सारे मोनेरन्स। kingdom monera इंक्लूड्स, तो अगर आपको किसी मोनेरन में फ्लैजेलम दिख जाता है तो बुरा मत मानना, अधिकतर आप बोल सकते हो कि मोनेरन्स में फ्लैजेला प्रेजेंट होता है, फ्लैजेलम प्रेजेंट होता है, ठीक है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। Kingdom Monera includes true bacteria. अब kingdom monera में आते कौन कौन है? ट्रू बैक्टीरिया, एक्टिनोमाइसिटीज, साइनोबैक्टीरिया जिसको कि हम ब्लू ग्रीन अलगी भी बोल सकते हैं, माइकोप्लाज्मा एंड आर्की बैक्टीरिया। तो इन सब के बारे में अब हमको पढ़ना है, एक एक करके सबको हम पढ़ते चलते हैं। सबसे पहला क्या है, true bacteria. They are basically unicellular and morphologically least complex. तो ट्रू बैक्टीरिया की अगर हम बात करें तो ये बहुत ही यूनिसेलुलर होता है, मतलब बहुत ज़्यादा ही या, क्या है, यूनिसेलुलर है। यानी कि जैसे कि हम, मैंने आपको पहले भी पढ़ाया है कि बैक्टीरिया होता है प्लूरल और बैक्टीरियम होता है क्या, सिंगुलर। तो जो ट्रू बैक्टीरिया है ये कैसे होते हैं, यूनिसेलुलर ही होते हैं, और मतलब एक सेल ही क्या करता है, एक बैक्टीरियल सेल ही एक बैक्टीरियम को बना देते हैं। कि सपोज मेरे सामने क्या है, एक बैक्टीरियम है, एक सिंगल मेरे पास क्या है, बैक्टीरिया है जिसको कि हम बैक्टीरियम बोलते हैं। तो उस बैक्टीरियम के पास केवल एक ही सेल होगा, उसकी बॉडी केवल एक ही सेल से बनी होगी, ठीक है ना। तो इसीलिए यहाँ पे बोला गया है they are basically unicellular and morphologically least complex. अरे यार ले दे करके केवल एक ही सेल ने बनाया है, बैक्टीरियम को एक ही सेल ने बनाया है, उसकी बॉडी को एक ही सेल ने बनाया है, और वो सेल भी कैसा है, प्रोकैरियोटिक है, प्रिमिटिव टाइप का है, सिंपलेस्ट टाइप का सेल है। तो जाहिर सी बात है वो जो बैक्टीरियम है वो भी क्या होगा, लीस्ट कॉम्प्लेक्स ही तो होगा ना, बहुत सिंपल होगा कि नहीं होगा। लीस्ट कॉम्प्लेक्स बोले तो बहुत ज्यादा ही सिंपल। तो ट्रू बैक्टीरिया यूनिसेलुलर होते हैं और आप बोल सकते हो कि ये मॉर्फोलॉजिकली लीस्ट कॉम्प्लेक्स होते हैं, बहुत बेसिक होते हैं, बहुत ईजी होते हैं, सिंपल होते हैं। They rarely exceed 2 microns in diameter and 10 microns in length. तो बेसिकली यहाँ पर आपको साइज के बारे में एक जनरल आइडिया दिया जा रहा है कि बहुत छोटे होते हैं, है ना। बहुत कम ऐसा होता है कि ये 2 माइक्रॉन्स इन डायमीटर और 10 माइक्रॉन्स इन लेंथ को जो ना एक्सीड करें। The cell wall is composed of peptidoglycan. Cell wall के ऊपर सवाल आता है, इसलिए बता रही हूँ कि जो ट्रू बैक्टीरिया है इनकी जो सेल वॉल है, जैसे कि हमने पढ़ा है कि जनरली जो मोनेरन्स हैं उनमें सेल वॉल प्रेजेंट होती है ना, हमने अभी अभी ये वाला कैरेक्टर पढ़ा था कि जनरली क्या होता है, सेल वॉल प्रेजेंट होती है, लेकिन कुछ कुछ वही नमूने ऐसे होते हैं जिनको हर चीज़ में क्या होता है ना, प्रॉब्लम हो जाती है। तो कुछ मोनेरन्स या कुछ प्रोकैरियोट्स ऐसे भी होते हैं जिनमें कि सेल वॉल नहीं होती, लेकिन जनरली प्रेजेंट होती है। तो यहाँ पे यही बोला जा रहा है कि जो ट्रू बैक्टीरिया है, ट्रू बैक्टीरिया में आप बोल सकते हो कि सेल वॉल प्रेजेंट होती है। ट्रू बैक्टीरिया में सेल वॉल प्रेजेंट होती है और ये सेल वॉल भी किसकी बनी होती है, पेप्टिडोग्लाइकेन की बनी होती है। ठीक है, चलो, the cells vary in shape, और सेल आप बोल सकते हो कि शेप में वेरी करते हैं। अब ऐसा तो नहीं है कि ट्रू बैक्टीरिया हैं तो सभी के सभी ट्रू बैक्टीरिया का जो शेप है, भाई देखो ट्रू बैक्टीरिया में पहले मैंने आपको बता दिया है कि ये कैसे होते हैं, बेसिकली यूनिसेलुलर होते हैं, यानी कि एक बैक्टीरियम को केवल एक ही सेल बनाएगा, उसकी बॉडी को केवल एक ही सेल बनाएगा, दूसरे बैक्टीरियम की बॉडी को केवल दूसरा सेल बनाएगा। ऐसे एक एक सेल क्या करता है, एक एक बैक्टीरियम को बना सकता है, उनकी बॉडी में केवल एक ही एक सेल प्रेजेंट होते हैं। तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि जो बैक्टीरिया है ना वो शेप में डिफर कर सकते हैं और करते ही हैं, है ना। They vary in shape, they may be spherical, ये स्फेरिकल हो सकते हैं जिसको कि हम कोकाई बोलते हैं, जो कि हमने प्रीवियस चैप्टर में भी पढ़ा है कि सेल का शेप कैसा है, है ना, सेल का शेप कैसा है उसके हिसाब से हम नाम रख देते हैं। तो वो वाले बैक्टीरिया जिनके सेल का शेप कैसा होता है, स्फेरिकल होता है, तो उन बैक्टीरिया का जो नाम है ना उसमें कोकाई वर्ड जरूर आता है। प्लूरल क्या होता है, कोकस। वो वाले बैक्टीरिया जिनका सेल का शेप कैसा हो, रॉड जैसा हो, ऐसा हो, उनके नाम में बेसिलाई वर्ड जरूर आता है। Plural singular bacillus. Cork screw shaped भी होता है और इसके लिए हम बोलते हैं कि नाम क्या आता है, स्पाइरलम आता है, या इसको आप फिलामेंटस भी बोल सकते हो। ठीक है, तो बेसिकली ट्रू बैक्टीरिया जो है ये यूनिसेलुलर होते हैं, यानी कि गिन चुन करके एक ही सेल एक बैक्टीरियम की बॉडी को आसानी से बना देता है, और ये बहुत ही लीस्ट कॉम्प्लेक्स होते हैं क्योंकि ले दे करके एक ही सेल एक ऑर्गेनिज्म की बॉडी को बनाता है, और वो सेल भी कैसा होता है, प्रोकैरियोटिक सेल होता है। तो कुल मिलाकर के ट्रू बैक्टीरिया क्या होते हैं, बहुत ही लीस्ट कॉम्प्लेक्स होते हैं और साइज में भी बहुत छोटे होते हैं, और सेल वॉल जो है वो पेप्टिडोग्लाइकन की बनी होती है, और ये शेप्स में जो है ना वेरी करते हैं, कभी कभी स्फेरिकल शेप के भी हो जाते हैं ऐसे, कभी कभी रॉड शेप के भी हो जाते हैं ऐसे, कभी कभी स्पाइरल शेप के भी हो जाते हैं, जिसको कि आप फिलामेंटस भी बोल सकते हो। तो अगर रॉड शेप के हैं तो वर्ड आ जाता है बेसिलाई उनके नाम पर, नाम में। अगर स्फेरिकल शेप के हैं तो वर्ड वर्ड आ जाता है कोकाई उनके नाम में, कुछ ऐसे। Some bacterial cells possess long thread like flagella, कुछ बैक्टीरियल सेल्स में long thread like flagella present होता है। सिंगुलर क्या है, फ्लैजेलम है। The flagella are made up of flagellin protein. जैसे कि मैंने देखो यहाँ पे ये जो इमेज है ये दोनों ही किसकी है, ट्रू बैक्टीरिया की है। यहाँ पे भी ट्रू बैक्टीरिया है, यहाँ पे भी क्या है, ट्रू बैक्टीरिया है। बस शेप का यहाँ पे आपको डिफरेंस नजर आ रहा होगा। यहाँ पे जो बैक्टीरिया है इनका शेप कैसा है, रॉड जैसा है, है ना। देखो ना, यहाँ पर जो बैक्टीरिया है इनका शेप कैसा है, रॉड जैसा है। और यहाँ पर जो बैक्टीरिया है इनके शेप कैसे हैं, देखो ये क्या है, एक बैक्टीरियम है, ये क्या है, एक बैक्टीरियम है। तो इस बैक्टीरियम का शेप कैसा है, स्फेरिकल है। तो जैसा कि हमने यहाँ पे पढ़ा है कि शेप्स वेरी कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि ट्रू बैक्टीरिया तो सभी का सभी शेप कैसा होगा, एक जैसा होगा, नहीं, अलग अलग भी हो सकता है। तो यहाँ पर जो एक बैक्टीरियम है उसका शेप है रॉड जैसा, यहाँ पे जो एक बैक्टीरियम है इसका शेप कैसा है, तो स्फेरिकल शेप है, ठीक है ना। इसके अलावा आप देख सकते हो कि यहाँ पर ये जो बैक्टीरियम है क्या निकला हुआ है, इनके एक एंड से थ्रेड लाइक एक स्ट्रक्चर निकला हुआ है, है ना। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा इसको बोल्ड करके हाईलाइट कर दिया है। देखो ये क्या है, एक बैक्टीरियम है, ये क्या है, एक रॉड शेप्ड बैक्टीरियम है, और देखो इसकी क्या निकली हुई है, कुछ इस तरीके से पूंछ निकली हुई है। सिमिलरली ये एक बैक्टीरियम है, ये एक बैक्टीरियम है, और यहाँ पर भी देखो इसकी क्या निकली हुई है, एक ऐसी पूंछ निकली हुई है। तो यहाँ पे यही लिखा जा रहा है कि ट्रू बैक्टीरिया में कुछ बैक्टीरियल सेल्स ऐसे होते हैं जिनमें कि long thread like structure possess करते हैं वो, और इसी रॉड लाइक, रॉड नहीं थ्रेड लाइक है ना, तो और इसी आप बोल सकते हो कि थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर को हम क्या बोलते हैं, फ्लैजेलम बोलते हैं। तो जैसे कि यहाँ पर मैंने आपको इस वाली पिक्चर में दिखाया भी था कि ये देखो, ये दिख रहा है फ्लैजेलम। तो डेफिनेटली आपके इस दिमाग में ये सवाल आएगा कि मैम फ्लैजेलम किसका बना होता है, तो फ्लैजेलम बना होता है फ्लैजेलिन प्रोटीन का। किसका बना होता है, फ्लैजेलिन प्रोटीन का बना होता है। Some bacterial cells contain extremely minute non-flagellar but straight hair-like appendages, जिसको हम क्या बोलते हैं, पिलाई बोलते हैं या फिम्ब्रे बोलते हैं। देखो आ, कुछ बैक्टीरियल सेल्स में फ्लैजेलम होता है, कुछ में नहीं भी होता है। देखो यहाँ पे मैंने आपको बताया ना कि ये भी बैक्टीरिया है, ये भी बैक्टीरिया है, ये रॉड शेप्ड बैक्टीरिया है, ये आप बोल सकते हो कि स्फेरिकल शेप्ड बैक्टीरिया है। इनमें आपको फ्लैजेलम दिखाई देगा, बैक्टीरियल सेल में, एक बैक्टीरियल सेल में आपको एक फ्लैजेलम दिखाई देगा, एक थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर नजर आएगा जिसको हम फ्लैजेलम बोलते हैं, जो कि फ्लैजेलिन प्रोटीन का बना होता है। लेकिन इनमें तो नहीं है, इनमें नहीं है, तो जरूरी नहीं है कि हर एक बैक्टीरिया क्या में क्या हो, हर एक बैक्टीरियल सेल में फ्लैजेला हो ही। इसके साथ ही साथ यहाँ पे बोला गया है कि कुछ बैक्टीरियल सेल जैसे फ्लैजेला होता है वैसे ही कुछ बैक्टीरियल सेल में आप बोल सकते हो कि एक्सट्रीमली माइन्यूट, बहुत ही आप बोल सकते हो कि माइन्यूट छोटे छोटे नॉन फ्लैजेलर लेकिन स्ट्रेट हेयर लाइक अपेंडेजेस जो है ना निकले होते हैं, जिन्हें हम क्या बोलते हैं, पिलाए, या इनको हम फिम्ब्रे भी बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं, फिम्ब्रे। जैसे कि ये देख लो, ठीक है ना। यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा, ये देखो फ्लैजेलम है वो तो अलग है, लेकिन देखो यहाँ पर आपको छोटे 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 बहुत ही टाइनी हेयर लाइक अपेंडेजेस दिखाई दे रहे होंगे, है ना, टाइनी हेयर लाइक अपेंडेजेस दिखाई दे रहे होंगे। इन्हीं टाइनी हेयर लाइक अपेंडेजेस को, बहुत माइन्यूट होते हैं ये, इन्हीं को हम क्या बोलते हैं, पिलाई बोलते हैं, या इनको हम फिम्ब्रे भी बोल सकते हैं। तो कुछ बैक्टीरियल सेल्स में आप बोल सकते हो कि, अ, फ्लैजेला प्रेजेंट होता है, सिंगुलर क्या होता है, फ्लैजेलम। कुछ बैक्टीरियल सेल में आप बोल सकते हो कि हेयर लाइक माइन्यूट अपेंडेजेस भी प्रेजेंट होते हैं, जिनको हम फिम्ब्रे बोल सकते हैं या पिलाई बोल सकते हैं। जो अच्छा लगे, अच्छा क्या लगे, एक काम करो दोनों ही नाम जो ना याद कर ही लेना, क्योंकि कभी-कभी पिलाए पूछ लेते हैं, कभी-कभी फिम्ब्रे पूछ लेते हैं, तो फिर आप कंफ्यूज हो जाओगे कि मैम पिलाए क्या होता है, हमने तो नहीं पढ़ा। अरे फिम्ब्रे कोई क्या बोलते हैं, पिलाए बोलते हैं, ठीक है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। तो ये हुआ क्या, एक कैटेगरी। कुल मिलाकर के देखो हुआ ये है कि, अ, जो हमारे वो है ना monera किंगडम, उसको भी अलग-अलग कैटेगरी में डिवाइड कर दिया गया है। तो kingdom monera की जो पहली कैटेगरी थी ट्रू, ट्रू बैक्टीरिया की, वो हमने पढ़ ली। अब हम बात करते हैं दूसरी कैटेगरी की, जो कि है कौन सी, एक्टिनोमाइसिटीज। अब हम बात करते हैं एक्टिनोमाइसिटीज की। इसमें क्या है, it is a group of unicellular branched filamentous bacteria. Bacteria तो आप बोल सकते हो कि देखो यहाँ पे भी आएंगे ही, बैक्टीरिया, बैक्टीरिया तो आपको पूरे उसमें ही मिलेंगे, लेकिन, अ, मतलब kingdom monera में, लेकिन कुछ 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 क्या है डिफरेंस है। पहले कैटेगरी क्या थी, ट्रू बैक्टीरिया। अब यहाँ पे एक्टिनोमाइसिटीज में, अ, जो बैक्टीरिया आते हैं वो बेसिकली कैसे होते हैं, यूनिसेलुलर होते हैं, ब्रांच्ड होते हैं, फिलामेंटस होते हैं, which occur mostly in soil, fresh water, manure, food products etcetera. Example है स्ट्रेप्टोमाइसिस, माइकोबैक्टीरियम, एक्टिनोमाइसिस एक्सेट्रा, ठीक है ना। तो इनके बारे में आपको बहुत डिटेल में पढ़ने की जरूरत नहीं है एक्टिनोमाइसिटीज, अ, कैटेगरी के बारे में, बस इतना समझ लो कि इस ग्रुप में जो बैक्टीरिया आते हैं वो कैसे होते हैं, यूनिसेलुलर होते हैं, ब्रांच्ड होते हैं, उनकी ब्रांचेस निकली होती हैं। जैसे कि देखो ये क्या है, एक एक्टिनोमाइसिटीज ही है, है ना। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि किस तरीके से यहाँ पे ब्रांचेस निकली हुई हैं। देखो ये ब्रांचेस निकली ना, छोटी छोटी सी ब्रांचेस ऐसे, ठीक है ना। तो बेसिकली एक्टिनोमाइसिटीज में जो बैक्टीरिया आते हैं वो यूनिसेलुलर होते हैं, ब्रांच होते हैं, फिलामेंटस होते हैं, वही कि इनमें फिलामेंट्स होते हैं। फिलामेंट्स मतलब क्या, सेल्स जो हैं, बहुत सारे सेल्स एक सीरीज में आकर के अरेंज हो जाते हैं, तो वो क्या बन जाता है, एक फिलामेंट बन जाता है। तो एक्टिनोमाइसिटीज में जो बैक्टीरिया आते हैं वो एकदम मतलब, अ, ग्रुप होता है यूनिसेलुलर ब्रांच। देखो जैसे कि ये आपको जो पिक्चर दिखाई दे रही होगी इसमें आपको ब्रांचेस नजर आई है ना, जैसे कि ये एक ब्रांच है, ये एक ब्रांच है, ये एक ब्रांच है, ये आप बोल सकते हो कि एक ब्रांच है। तो इस पिक्चर में आपको एक बहुत बड़ी सी ब्रांच है, देखो ये वाली है ना, ये ना पिक्चर आपको बहुत बड़ी बड़ी नजर आती है, होते ये माइक्रोस्कोपिक ही है, जब माइक्रोस्कोप से देखोगे ना तब जाकर के दिखते हैं, वैसे तो दिखते भी नहीं है, इसलिए मैं आपको बता रही हूँ। देखो यहाँ पे क्या हुआ है, आपको इस पिक्चर में बहुत सारी ब्रांचेस नजर आ रही हैं, है ना। ये ब्रांचेस बनी हैं, मतलब ये ब्रांचेस हैं क्या, ये ब्रांचेस आप बोल सकते हो कि एग्जैक्टली फिलामेंट्स हैं। ये फिलामेंट्स कैसे बनते हैं, तो ये फिलामेंट्स आप बोल सकते हो कि ग्रुप ऑफ यूनिसेलुलर बैक्टीरिया से बनते हैं। इसमें क्या है, इसमें क्या है, बहुत सारे बैक्टीरियल सेल्स हैं, बैक्टीरियल सेल्स का क्या है, ग्रुप है, जो कि इस तरीके से फिलामेंट में आप बोल सकते हो कि अरेंज्ड है, एक सीरीज में, एक सीक्वेंस में अरेंज्ड है, एक सीरीज में अरेंज्ड है। तो यहाँ पे क्या बन गया, एक फिलामेंट बन गया। तो यहाँ पे यही बोला जा रहा है कि एक्टिनोमाइसिटीज में ग्रुप होता है किसका, यूनिसेलुलर ब्रांच्ड फिलामेंटस बैक्टीरिया का, विच अकर मोस्टली, और ये कहाँ पाए जाते हैं मोस्टली, फ्रेश वाटर में, मैन्योर में, फूड प्रोडक्ट्स में, सॉइल में एक्सेट्रा। एग्जाम्पल है इसकी Streptomyces, Mycobacterium and Actinomycetes etcetera, Actinomyces etcetera, है ना। तो हमेशा ध्यान रखना कि ये जो है एक्टिनोमाइसिटीज, इसमें ग्रुप होता है बैक्टीरियल सेल्स का, जो कि मतलब हाँ ग्रुप होता है यूनिसेलुलर ब्रांच्ड फिलामेंटस बैक्टीरिया का, ठीक है ना। तो इस चीज को आप प्लीज ध्यान रखना, और इतना आपके लिए काफी है। चलो आगे बढ़ते हैं। साइनोबैक्टीरिया, जिसको कि हम बोलते हैं blue green algae, blue green bacteria, है ना। साइनो बैक्टीरिया आर फोटोसिंथेटिक, ये जैसे हम इसको बोल रहे हैं ना ब्लू ग्रीन बैक्टीरिया, देखो इसको हमने एक और नाम दिया हुआ था, अगर आपको याद हो, ये देखो ब्लू ग्रीन अलगी भी हमने इसको बोला था, है ना। तो साइनोबैक्टीरिया को अगर हम बोल रहे हैं कि ब्लू ग्रीन अलगी, तो ऐसा क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि प्लांट्स की तरह, जैसे कि हमने यहाँ पे पढ़ा था कि जो हमारे मोनेरन्स है ना, इनका जो मोड ऑफ न्यूट्रिशन है वो कैसा भी हो सकता है, ऑटोट्रॉपिक भी हो सकता है, हेटरोट्रॉपिक भी हो सकता है। ऑटोट्रॉपिक में ही कौन आते हैं, साइनोबैक्टीरिया आते हैं, ठीक है ना। साइनोबैक्टीरिया के पास आप बोल सकते हो कि ये क्या करते हैं, फोटोसिंथेसिस कर सकते हैं। और ये प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म है that occupy a wide range of habitats and grow almost everywhere. तो साइनोबैक्टीरिया की खास बात क्या होती है, इसको हम पहली बात तो ब्लू ग्रीन बैक्टीरिया या ब्लू ग्रीन अलगी बोलते हैं। ये फोटोसिंथेटिक होता है, अपना खाना खुद सिंथेसाइज कर सकता है फोटोसिंथेसिस से, और आप बोल सकते हो कि ये हर जगह पाया जाता है, एवरीवेयर, मतलब वाइड रेंज होती है इनके हैबिटाट्स की।
They contain chlorophyll A, obviously बात है अगर फोटोसिंथेसिस कर रहे हैं तो फोटोसिंथेसिस तभी हो पाएगा ना जब क्लोरोफिल पिगमेंट होगा, तो इनके पास क्लोरोफिल ए होता है एंड अदर फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स होते हैं। Therefore synthesize carbohydrate food in the presence of the light by the process called oxygenic photosynthesis. अब क्लोरोफिल भी है, है ना, और आप बोल सकते हो कि सनलाइट भी है, तो सनलाइट की प्रेजेंस में क्लोरोफिल पिगमेंट की मदद से ये क्या करते हैं, कार्बोहाइड्रेट फूड अपने लिए बना लेते हैं through the process of oxygenic photosynthesis. I hope इतना सबको क्लियर है। सम साइनोबैक्टीरिया एग्जाम्पल है Anabaena, Nostoc, sorry Nostoc fix atmospheric nitrogen and improve the fertility of the soil. तो बेसिकली जो साइनोबैक्टीरिया है तो पूरे monera में सबसे इंपॉर्टेंट, वैसे तो पूरा किंगडम हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, लेकिन सबसे ज़्यादा सवाल अगर पूछे जाते हैं ना तो साइनोबैक्टीरिया के ऊपर ही पूछे जाते हैं। तो साइनोबैक्टीरिया आप बोल सकते हो कि इसको हम ब्लू ग्रीन अलगी या ब्लू ग्रीन बैक्टीरिया भी बोल सकते हैं। खास बात क्या है कि ये प्लांट्स की तरह फोटोसिंथेसिस कर पाते हैं क्योंकि इनके पास क्लोरोफिल पिगमेंट होता है, और क्लोरोफिल पिगमेंट की मदद से रोशनी में, सनलाइट में क्या करते हैं, कार्बोहाइड्रेट फूड जो है अपने लिए बना देते हैं through the process of oxygenic photosynthesis, ठीक है ना। और इनका जो हैबिटाट का रे, का जो रेंज है वो बहुत वाइड होता है, ये हर कहीं पाए जाते हैं, एवरीवेयर। इसके अलावा आप बोल सकते हो कि आ, इनके दो बड़े ही फेमस एग्जाम्पल हैं साइनोबैक्टीरिया के, नॉस्टॉक और एनाबेना। ये क्या है, ये आप बोल सकते हो कि नॉस्टॉक है। ये क्या है, ये नॉस्टॉक, नॉस्टॉक है, और ये आप बोल सकते हो कि ये कौन है, एनाबेना है, ठीक है ना। मोर और लेस एक जैसे ही दिखते हैं ये लोग। तो ये है नॉस्टॉक और ये है क्या, एनाबेना। तो इन दोनों की खास बात क्या होती है कि ये दोनों एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को फिक्स कर देते हैं कहाँ, सॉइल में, जिसके कारण सॉइल की जो फर्टिलिटी है वो क्या हो जाती है, इंप्रूव हो जाती है। बेसिकली ये चीज़ मैंने आपको पहले भी बताई हुई है कि हमारे, हमको चाहिए क्या, प्रोटीन। प्रोटीन हम अपने अंदर बना तो सकते नहीं है, तो हम क्या करते हैं, प्लांट्स के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं। प्लांट्स क्या करते हैं, अपने लिए प्रोटीन बनाते हैं और उन्हीं प्लांट्स को या प्लांट प्रोडक्ट्स को हम खा लेते हैं तो हमारे अंदर भी प्रोटीन आ जाता है। तो प्लांट्स को अगर प्रोटीन चाहिए है तो उसके लिए उनको चाहिए होगा नाइट्रोजन। नाइट्रोजन कहाँ से मिलेगा, तो एटमॉस्फेरिक एयर में जो नाइट्रोजन होती है सेवेंटी एट परसेंट नाइट्रोजन, इसी नाइट्रोजन को सॉइल में लेकर के आया जाता है, सॉइल में फिक्स करवाया जाता है। और आप बोल सकते हो कि एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन जब सॉइल में फिक्स होती है तो फिक्स होने के बाद आप बोल सकते हो कि इस नाइट्रोजन को जो ना यूजेबल फॉर्म्स में कन्वर्ट किया जाता है। यूजेबल फॉर्म्स मतलब कि अमोनियम, नाइट्रेट्स, नाइट्राइट्स वगैरह, है ना। तो एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को सॉइल में लेकर क्या उसको फिक्स किया, फिक्स करने के बाद में एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को कन्वर्ट किया कि इसमें यूजेबल फॉर्म्स में, यूजेबल फॉर्म्स मतलब कि नाइट्रेट्स, नाइट्राइड्स, अमोनियम वगैरह में, ठीक है ना। और फिर इसके बाद में इन्हीं नाइट्रोजन वाले कंपाउंड्स को, इन्हीं यूजेबल फॉर्म्स को जो प्लांट्स हैं वो क्या करते हैं, अपने रूट्स की मदद से अब्जॉर्ब कर लेते हैं।
और जहाँ नाइट्रेट्स, अमोनियम वगैरह अब्जॉर्ब हुए, प्लांट्स ने क्या करा, इन कंपाउंड से प्रोटीन बना लिया। और अगर प्लांट ने प्रोटीन बनाया, इसके बाद में मतलब क्या कि एनिमल्स की भी प्रोटीन की रिक्वायरमेंट पूरी हो जाएगी। तो कुल मिलाकर के आप बोल सकते हो कि ये पूरी क्या होती है, नाइट्रोजन साइकिल होती है। तो यहाँ पर आप बोल सकते हो कि जब बात आती है कि भाई एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को, एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को क्या करना है, सॉइल में फिक्स करना है। देखो एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को सॉइल में आकर के फिक्स किया जा रहा है, एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को कन्वर्ट किया जा रहा है यूजेबल फॉर्म्स में, अमोनियम में, नाइट्रेट्स में, नाइट्राइट्स में। तो इनसे होता क्या है, इनसे होता यह है कि कुल मिलाकर के मिट्टी में नाइट्रोजन कंपाउंड्स आ जाते हैं। भाई अमोनियम, नाइट्रेट्स, नाइट्राइट्स ये सब है क्या, ये नाइट्रोजन कंपाउंड्स ही तो हैं। तो एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन कहाँ थी, एटमॉस्फेयर में थी, ये कहाँ आ गई, मिट्टी में आ गई। मिट्टी में इनको कन्वर्ट किया गया एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को किसमें, नाइट्रोजन के कंपाउंड्स में, नाइट्रेट्स में, अमोनियम वगैरह में, जिससे क्या हुआ, सॉइल की जो फर्टिलिटी है, अरे अगर मिट्टी में, सॉइल में नाइट्रोजन रिच कंपाउंड्स आ जाएंगे तो मिट्टी की जो फर्टिलिटी है वो इंप्रूव होगी कि नहीं होगी, बिल्कुल होगी। तो यहाँ पे यही लिखा गया है कि जब एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को फिक्स किया जाता है तो सॉइल की जो फर्टिलिटी है वो इंप्रूव होती है। अब मुद्दा यह है कि इस एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को सॉइल में आकर के फिक्स करेगा ही कौन, तो यहाँ पर काम आते हैं कौन, साइनोबैक्टीरिया, नॉस्टॉक और एनाबेना। तो आप जरा खुद सोचो, जो हमने प्रीवियस सेशन में बात करी थी कि हमारे लिए जो है ना, क्यों आ, आप बोल सकते हो कि जो डाइवर्सिटी है वो लिविंग ऑर्गेनिजम्स में वो इम्पॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि हर एक ऑर्गेनिज्म का भले ही वो हमें दिख भले ही ना रहा हो, लेकिन उसकी भी क्या है, अपना एक सिग्निफिकेंस है। अगर हमारे पास साइनोबैक्टीरिया ना हो, अगर हमारे पास नॉस्टॉक ना हो, एनाबेना ना हो, तो एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन कैसे फिक्स होगी, और अगर फिक्स नहीं होगी तो फिर प्लांट अपना प्रोटीन कैसे बनाएंगे, और अगर वो नहीं बनाएंगे प्रोटीन तो फिर हमको कहाँ से मिलेगा प्रोटीन। तो दिमाग लगाओ, इसीलिए हमारे लिए बायोडाइवर्सिटी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो बेसिकली नॉस्टॉक और एनाबेना क्या करते हैं, ये दोनों साइनोबैक्टीरिया ही हैं और ये एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को क्या करते हैं, सॉइल में फिक्स करते हैं, ठीक है ना। और यहाँ पे आपको देखो, एक यहाँ पे ना आपको हेट्रोसिस्ट दिखाई देगी। ये पूरा देखो, जैसे कि हमने बोला कि ये क्या है, बहुत सारे सेल्स हैं, ये बहुत सारे सेल्स क्या हैं, सीरीज में अरेंज्ड हैं, है ना। बहुत सारे सेल्स कैसे देखो सीरीज में इस तरीके से क्या है, अरेंज्ड है। तो बेसिकली एक फिलामेंट बनाया हुआ है, इसी में आपको यहाँ पे एक हेट्रोसिस्ट नजर आएगी। ये हेट्रोसिस्ट क्या होती है, तो बेसिकली ये एक ऐसा स्पेशलाइज्ड सेल होता है जो कि साइट होता है नाइट्रोजन फिक्सेशन का। भाई नॉस्टॉक और एनाबेना का तो काम ही यही होता है, क्या, एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को फिक्स करना। तो एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को फिक्स करने के लिए कुछ स्पेशलाइज्ड सेल्स होने चाहिए। तो ये क्या है, ये सभी के सभी सेल्स ही तो हैं जिनको कि एक सीरीज में अरेंज किया गया है, फिलामेंट लाइक स्ट्रक्चर में अरेंज किया गया है, और इन्हीं में से एक होता है क्या, हेट्रोसिस्ट, यहाँ पे भी है और ये वाला भी है। तो ये क्या करते हैं हेट्रोसिस्ट, बेसिकली ये नाइट्रोजन फिक्सेशन के साइट होते हैं, यहीं पे मतलब ये स्पेशलाइज्ड सेल्स होते हैं जो कि नाइट्रोजन फिक्सेशन में मदद करते हैं। हेट्रोसिस्ट मतलब क्या, स्पेशलाइज्ड सेल्स जो कि नाइट्रोजन फिक्सेशन में हेल्प करते हैं, ठीक है ना। यहाँ पे भी आपको नजर आ रहा होगा, ये देखो, ये मोटा मोटा, ये जो मोटा मोटा है ये क्या है, हेट्रोसिस्ट है, ये एनाबेना है ना, तो ये मोटा मोटा क्या है, हेट्रोसिस्ट है, जो कि नाइट्रोजन फिक्सेशन के लिए स्पेशलाइज्ड सेल होता है। या कुछ कुछ किताबों में ये भी लिखा होता है कि यहीं पे क्या होती है, नाइट्रोजन फिक्सेशन होता है, ये साइट होती है। तो बेसिकली जब भी हेट्रोसिस्ट का सवाल पूछा जाए तो हमेशा ध्यान रखना कि हेट्रोसिस्ट मतलब क्या, साइनोबैक्टीरिया के, नॉस्टॉक एनाबेना के वो स्पेशलाइज्ड सेल्स जो कि नाइट्रोजन फिक्सेशन करते हैं। हेट्रोसिस्ट मतलब क्या, साइनोबैक्टीरिया, नॉस्टॉक एनाबेना के वो वाले स्पेशलाइज्ड सेल्स जो कि नाइट्रोजन फिक्सेशन करते हैं, ये साइट होते हैं किसके, नाइट्रोजन फिक्सेशन के। अब रही बात कि इनको हम ब्लू, ब्लू ग्रीन अलगी क्यों बोलते हैं, क्योंकि आप देख सकते हो कि जैसे कि हमने पहले भी पढ़ा है ना कि जो साइनोबैक्टीरिया है इनके हैबिटाट की जो रेंज है वो बहुत वाइड होती है, हर कहीं जो है ना पाए जाते हैं। तो आप देख सकते हो कि किस तरीके से आ, ये पानी में भी पाए जाते हैं, है ना, तो किस तरीके से पूरे पानी के सरफेस पर साइनोबैक्टीरिया जो है ना वो ऐसे एकदम फैले फैले हैं, काई जैसी लग रही कि नहीं लग रही है, ऐसा लग रहा है ना काई है ये। तो इसीलिए साइनोबैक्टीरिया को हम क्या बोलते हैं, ब्लू ग्रीन अलगी भी बोलते हैं। हरी हरी यहाँ पे आपको पानी के सरफेस पे काई नजर आ रही होगी, पानी के सरफेस पे भी, और ये देखो आसपास जो पत्थर है पत्थरों के ऊपर भी आपको काई नजर आ रही होगी हरी हरी। तो इसीलिए ये बेसिकली क्या है, ये साइनोबैक्टीरिया की ही ग्रोथ है, तो इसीलिए इनको हम ब्लू ग्रीन अलगी भी बोलते हैं। इतना क्लियर है? चलो आगे बढ़ते हैं। आगे क्या है, माइकोप्लाज्मा। माइकोप्लाज्मा बोल सकते हो कि फोर्थ कैटेगरी है किसकी, साइनोबैक्टीरिया की। तो माइकोप्लाज्मा आर यूनिसेलुलर, ये यूनिसेलुलर होते हैं, नॉन मोटाइल होते हैं। और देखो ऐसा है कि हमने पहले ही डिस्कस कर लिया था, क्या डिस्कस कर लिया था कि मोस्टली kingdom monera में जो ऑर्गेनिजम्स आते हैं, मोस्टली जो kingdom monera है उसमें जो ऑर्गेनिजम्स आते हैं वो कैसे होते हैं, यूनिसेलुलर होते हैं। लेकिन हाउएवर जो अपना साइनोबैक्टीरिया है वो कैसा होता है, फिलामेंटस होता है, है कि नहीं। हमने ये पहले ही डिस्कस कर लिया था कि मोस्टली कैसे होते हैं, यूनिसेलुलर होते हैं, एक एक सेल होता है, लेकिन साइनोबैक्टीरिया क्या है, फिलामेंटस है। तो जैसा कि मैंने आपको यहाँ पर एनाबिना और नॉस्टॉक का चेहरा दिखाया है, है ना, ये क्या है, नॉस्टॉक है। तो नॉस्टॉक में जैसे कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पे क्या है, बहुत सारे सेल्स अरेंज्ड हैं एक सीरीज में, इसका मतलब क्या, यहाँ पे एक फिलामेंट बन चुका है।
और इस सीरीज में सेल्स के इन, you know in filament में आपको हेट्रोसिस्ट भी मिलती है। हेट्रोसिस्ट मतलब क्या? नाइट्रोजन फिक्सेशन वाली साइट या वो स्पेशलाइज्ड सेल्स जो कि नाइट्रोजन फिक्सेशन करते हैं किसमें, नॉस्टॉक और एनाबेना में। तो हमेशा ध्यान रखना कि मोस्टली कैसे होते हैं हमारे ये मोनेरन्स, यूनिसेलुलर होते हैं, लेकिन जो साइनोबैक्टीरिया है वो क्या होती है, साइनोबैक्टीरिया आप बोल सकते हो कि फिलामेंटस होती है। फिलामेंटस मतलब वही कि बहुत सारे सेल्स क्या होते हैं, एक सीक्वेंस में, एक सीरीज में अरेंज होते हैं, ठीक है ना। और देखो इन सेल्स के ऊपर एक म्यूसिलेजिनस क्या होती है, शीथ भी होती है, यानी कि म्यूसिलेज की बनी हुई शीथ भी होती है, ठीक है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। माइकोप्लाज्मा ये कैसे होते हैं, यूनिसेलुलर होते हैं, नॉन मोटाइल होते हैं, मतलब मूव नहीं कर सकते हैं। Prokaryotes which lack a distinct cell wall, ये भी हमने पढ़ा था कि मोस्टली जो हमारे मोनेरन्स हैं उनके पास क्या होती है, सेल वॉल होती है, जनरली होती है, लेकिन कुछ कुछ नमूने ऐसे होते हैं कि जिनको हर चीज में दिक्कत होती है, तो ये वही है नमूने माइकोप्लाज्मा, इनके पास जो है ना सेल वॉल नहीं होती है, यूनिसेलुलर होते हैं, नॉन मोटाइल होते हैं, लेकिन इनके पास सेल वॉल नहीं होती है। They occur in soil, sewage water, ये मिट्टी में मिलते हैं, सीवेज वाटर में मिलते हैं, and in decaying organic matter, जो आ, सड़ा मतलब डिके होने वाला जो ऑर्गेनिक मैटर है, जो डिके हो रहा होता है ऑर्गेनिक मैटर, उसमें भी ये माइकोप्लाज्मा पाया जाता है। They occur in soil, sewage water and in decaying organic matter. Some mycoplasma occur parasitically in plants and animals and in human beings. और कुछ माइकोप्लाज्मा आप बोल सकते हो कि पैरासिटिक एसोसिएशन में भी पाया जाता है, मतलब कि एज अ पैरासाइट रहता है किसके ऊपर, तो प्लांट्स के ऊपर, एनिमल्स के ऊपर और ह्यूमन बींग्स में भी। आपने वो नाम सुना होगा बीमारी का, निमोनिया। तो निमोनिया आप बोल सकते हो कि एक बैक्टीरियल डिसीज है, है ना। लंग्स में आप बोल सकते हो कि दिक्कत हो जाती है ना, लंग्स बेसिकली लंग ये आप बोल सकते हो कि डिसीज होती है ना, लंग में, लंग्स में आप बोल सकते हो कि इन्फेक्शन हो जाता है। तो ये जो इन्फेक्शन है ये किसके कारण होता है भाई, निमोनिया की यहाँ पे बात हो रही है ना, तो निमोनिया आप बोल सकते हो कि लंग्स में इन्फेक्शन होता है। और ये जो इन्फेक्शन है ये बैक्टीरिया के कारण ही होता है, और वो बैक्टीरिया कौन सा होता है, यही माइकोप्लाज्मा, ठीक है ना। तो दे कॉज, क्योंकि बताया ना हमने कि माइकोप्लाज्मा जो है वो आप बोल सकते हो कि पैरासिटिक एसोसिएशन में भी पाया जाता है कुछ प्लांट्स के साथ, एनिमल्स के साथ, ह्यूमन बींग्स के साथ। तो जब ये माइकोप्लाज्मा बैक्टीरिया ह्यूमन बींग्स में घुस जाता है तो ह्यूमन बींग्स में आप बोल सकते हो कि ह्यूमन बींग्स के जो लंग्स होते हैं, जो फेफड़े होते हैं, उनमें आकर के बैठ जाते हैं, और जाहिर सी बात है बैक्टीरिया आया है तो नुकसान तो पहुंचाएगा ही, है ना। तो pneumonia in human beings is caused by mycoplasma pneumoniae. तो ये बैक्टीरिया का नाम दिया गया है माइकोप्लाज्मा निमोनिई। ये आप बोल सकते हो कि ऐसा बैक्टीरिया है माइकोप्लाज्मा निमोनिया, जो कि ह्यूमन बींग्स में निमोनिया कॉज करता है, लंग इन्फेक्शन कॉज करता है। आई बात समझ में? कुछ इस तरीके से देखो, लंग्स में आप बोल सकते हो कि ये सब क्या है, माइकोप्लाज्मा निमोनिया है, ठीक है ना। तो इतना आपके लिए जानना ज़रूरी है, काफ़ी है कि माइकोप्लाज्मा यूनिसेलुलर होते हैं, इनके पास डिस्टिंक्ट जो सेल वॉल होती है वो एब्सेंट होती है, नॉन मोटाइल होते हैं और ये डेड डिकेइंग मैटर में, सॉइल में, सीवेज, मतलब गंदी जगह पे पाए जाते हैं, मिट्टी में, सीवेज वाटर में, डिकेइंग ऑर्गेनिक मैटर पे, और पैरासिटिकली पाए जाते हैं प्लांट्स, एनिमल्स और ह्यूमन बींग्स में भी। ह्यूमन बींग्स में आप बोल सकते हो कि निमोनिया डिसीज कॉज कर सकते हैं ये माइकोप्लाज्मा निमोनिया, ठीक है। चलो आखिरी हम बात करते हैं आखिरी कैटेगरी की, जो कि है कौन, आर्की बैक्टीरिया। तो archaebacteria are a unique type of prokaryotic microorganisms living in the most extreme of environments. तो आर्की बैक्टीरिया के बारे में जो है ना आप ये स्पेशलिटी मान सकते हो कि ये मोस्ट जो एक्सट्रीम एनवायरनमेंट होते हैं ना वहां पे ये पाए जाते हैं archaebacteria. Living in the most extreme of environment, they represent the oldest form of life that has survived almost all the geological changes on the earth. और इनके लिए ये माना जाता है, या ये जो आर्की बैक्टीरिया है, है ना, ये क्या रिप्रेजेंट करते हैं, oldest form of life, life के सबसे पुराने फॉर्म, जिन्होंने सभी जियोलॉजिकल चेंजेस को सर्वाइव किया है कहाँ, अर्थ पर। तो मतलब आप बोल सकते हो कि इनकी जो टॉलरेंस है वो बहुत बढ़िया होती होगी कि अर्थ पर चाहे कितने भी जियोलॉजिकल चेंजेस क्यों ना आए हो, इन लोगों ने, आर्की बैक्टीरिया ने सब कुछ बर्बा-, सब कुछ जो ना बर्दाश्त कर लिया, सब कुछ टॉलरेट कर लिया, और ऐसे टॉलरेट किया है कि तब से लेकर के आज तक ये सर्वाइव कर ही रहे हैं, ये गायब नहीं हुए हैं, ये एक्सटिंक्ट नहीं हुए हैं। तो आर्की बैक्टीरिया आप बोल सकते हो कि एनवायरनमेंट की सबसे हार्श एक्सट्रीम कंडीशंस में सर्वाइव कर जाते हैं। जाहिर सी बात है, इतने पुराने हैं और आज तक रह रहे हैं। अर्थ पर जितने भी जियोलॉजिकल चेंजेस हैं, सभी जियोलॉजिकल चेंजेस को इन्होंने सर्वाइव किया है आर्की बैक्टीरिया ने। तो जाहिर सी बात है इनकी जो टॉलरेंस पावर है वो बहुत ज़्यादा होती है, तो इसीलिए एक्सट्रीम एनवायरनमेंट्स में ये पाए जाते हैं। ये इनका क्या है, यूनिक कैरेक्टर है, है ना। ये, ये यूनिक टाइप के प्रोकैरियोट्स हैं या प्रोकैरियोटिक माइक्रो Organisms हैं जो कि एक्सट्रीम एनवायरनमेंट में रहते हैं और ये ओल्डेस्ट फॉर्म ऑफ लाइफ को रिप्रेजेंट करते हैं। अर्थ पर हुए सभी जियोलॉजिकल चेंजेस को उन्होंने, अ, देखा है, सर्वाइव किया है। They are the first organisms who experimented with the absorption of solar radiation to get their energy. और ये पहले ऐसे ऑर्गेनिजम्स थे जिन्होंने ये एक्सपेरिमेंट किया। क्या एक्सपेरिमेंट कि इन्होंने सोलर रेडिएशन को अब्जॉर्ब किया अपनी एनर्जी को गेन करने के लिए। मतलब कि इनको एनर्जी कहाँ से मिली, सोलर रेडिएशंस के थ्रू। तो ये एक्सपेरिमेंट करने वाले ये पहले माइक्रो Organisms थे।
Survived under extreme anaerobic conditions. Anaerobic मतलब क्या, जहां पे ऑक्सीजन नहीं होती, मतलब ऑक्सीजन की कमी है ना। तो सर्वाइव्ड आप बोल सकते हो कि ऐसी कंडीशंस में जहां पे ऑक्सीजन ना हो, and then developed the novel method of oxidising chemical substances with the availability of oxygen. और आप बोल सकते हो कि नोबल मेथड इन्होंने क्या करा, डेवलप किया केमिकल uh, सब्सटेंसेस को ऑक्सीडाइज करने का with the availability of oxygen. तो मतलब कि जो आर्की बैक्टीरिया है वो सबसे ओल्डेस्ट फॉर्म है लाइफ का, बहुत पुराने हैं ये, ओल्डेस्ट फॉर्म ऑफ लाइफ को इसको हम बोल रहे हैं ना। अर्थ पर हुए सभी जियोलॉजिकल चेंजेस को इन्होंने क्या करा है, टॉलरेट किया है, उसमें सर्वाइव किया है, तब से लेकर के आज तक ये चलते ही आ रहे हैं, है ना। और आप बोल सकते हो कि एक्सट्रीम एनवायरनमेंट्स में ये पाए जाते हैं, ऑक्सीजन की अगर कमी होती तो उसमें भी ये रह जाते हैं। और ये पहले ऐसे ऑर्गेनिजम्स थे जिनका ये एक्सपेरिमेंट इन्होंने किया था कि ये सोलर रेडिएशंस को अब्सॉर्ब करके अपनी एनर्जी क्या करेंगे, ऑब्टेन करेंगे, और ऑक्सीजन की अवेलेबिलिटी में क्या करते हैं, केमिकल सब्सटेंसेस को ये ऑक्सीडाइज भी कर लेते हैं। तो कुल मिलाकर के अर्की बैक्टीरिया के बारे में इतना आपके लिए जानना सफिशिएंट है। तो आज के सेशन में हमने करा क्या है, आज के सेशन में जो हमने kingdom monera है वो हमने पूरा कंप्लीट कर लिया। हमेशा ध्यान रखना कि kingdom monera में कौन आते हैं, प्रोकैरियोट्स आते हैं। ये प्रोकैरियोट्स आप बोल सकते हो कि आ, सबसे पुराने हैं, मोस्ट एंशिएंट हैं, सिंपलेस्ट हैं, स्मॉलेस्ट हैं, और आप बोल सकते हो कि यूनिसेलुलर तो होंगे, मतलब मोस्टली कैसे होते हैं ये यूनिसेलुलर होते हैं, लेकिन जैसे कि हमने देखा साइनोबैक्टीरिया वो कैसा होता है, फिलामेंटस भी जाता है। फिलामेंटस में क्या होता है ना कि बहुत सारे सेल्स सीरीज में अरेंज हो जाते हैं तो वो एक फिलामेंट बन जाता है। तो हमेशा ध्यान रखना कि अपना जो kingdom monera है इसमें प्रोकैरियोट्स ही आएंगे। प्रोकैरियोट्स एंशिएंट हो, मतलब बहुत पुराने पुराने प्रोकैरियोट्स, एंशिएंट प्रोकैरियोट्स, सिंपलेस्ट हैं, स्मॉलेस्ट हैं, ठीक है ना। और आप बोल सकते हो कि प्रोकैरियोट्स होंगे, मतलब कि इनके अंदर प्रोकैरियोटिक सेल होते हैं, ठीक है ना। और प्रोकैरियोट मतलब ये जो हमारे kingdom monera है इसको भी हम पांच कैटेगरीज में फर्दर डिवाइड करते हैं। एक होता है ट्रू बैक्टीरिया, एक हमने पढ़ा क्या अर्की बैक्टीरिया, एक हमने पढ़ा एक्टिनोमाइसिटीज, ठीक है ना, एक हमने पढ़ा कौन सा साइनोबैक्टीरिया, एक हमने पढ़ा माइकोप्लाज्मा। तो ये पांच कैटेगरीज जो हैं monera किंगडम की, ये कभी मत भूलना। कौन कौन सी, true bacteria, actinomycetes, cyanobacteria, mycoplasma and अपना ये आर्की बैक्टीरिया, ठीक है। तो आज के सेशन के लिए बस इतना ही। अब हम मिलेंगे अपने अगले सेशन में, और अगले सेशन में जो नेक्स्ट किंगडम है किंगडम प्रोटिस्टा, वो हम करेंगे डिस्कस। तब तक आप क्या करोगे, आप जो है ना विजिट कर लो हमारी ऑफिशियल वेबसाइट। कैसे विजिट करोगे? गूगल पे जाकर के टाइप करना है magnet brains डॉट कॉम। जैसे ही टाइप करके सर्च करोगे आपके सामने खुल जाएगी हमारी ऑफिशियल वेबसाइट। जैसे ही आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट को विजिट करोगे आपके सामने आएगा ये वाला पेज जहाँ पर लिखा रहेगा India's number one hundred percent free online education platform, जहाँ पर आपके पास क्लास ट्वेल्थ से लेकर के किंडरगार्टन तक के सभी कोर्सेज होते हैं अवेलेबल। अब मैं यहाँ पर आपको ये सिखा रही हूँ कि आप कैसे हमारी ऑफिशियल वेबसाइट को विजिट करके NTSE बायोलॉजी के चैप्टर्स को एक्सेस कर सकते हो। तो यहाँ तक आप पहुँच गए। इसी पेज में आपको एक्सप्लोर टॉप कोर्सेज का ऑप्शन नजर आएगा। इस ऑप्शन पे जाना, जैसे ही जाओगे तो यहाँ पर आपको NTSE का ऑप्शन चमकता हुआ नजर आएगा। जैसे आप NTSE के ऑप्शन पे क्लिक करोगे आपके सामने NTSE के सभी सब्जेक्ट्स अवेलेबल हो जाएंगे। हमें देखना है क्या बायोलॉजी, तो हम क्या करेंगे, सैट Stage 1 बायोलॉजी पे क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करके सर्च करेंगे, मतलब जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने आ जाएगा ये वाला पेज जहां पर लिखा रहेगा NTSE biology by Vibhuti Khare. सबसे पहले यहाँ पर आपके पास आएगा सिलेबस ओवरव्यू का वीडियो, क्योंकि आपको पता होना चाहिए ना कि अगर आप किसी भी एग्जाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो तो साइंस साइंस के साइंस सब्जेक्ट में आपको कौन-कौन से चैप्टर्स पढ़ने हैं, तो इसकी जानकारी आपको कहाँ से मिलेगी, सिलेबस ओवरव्यू की वीडियो से ही मिलेगी। इसको देखने के बाद में आपको रियलाइज हुआ है कि भाई हमको तो क्या करना है, आज से ही बायोलॉजी पढ़ना शुरू करना है। तो आप कैसे करोगे, इस वीडियो के नीचे नेक्स्ट वीडियो का ऑप्शन आपको नजर आएगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने सेल एंड टिश्यूज चैप्टर का जो फर्स्ट लेक्चर है वो खुल करके आ जाएगा। तो कुछ इस तरीके से नेक्स्ट वीडियो के ऑप्शन पर क्लिक करते जाना और नए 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 वीडियोस देखते जाना। फायदा क्या होता है हमारी ऑफिशियल वेबसाइट को विजिट करने का कि यहाँ पर आपको सभी चैप्टर्स के सभी लेक्चर्स एकदम प्रॉपरली सीक्वेंस में अरेंज मिलते हैं, प्लस यहाँ पे सभी टॉपिक्स के होते हैं नोट्स भी अवेलेबल। अब तो Magnet Brains का हिंदी चैनल भी आ चुका है, तो वो आपके दोस्त, रिश्तेदार, भाई बहन, छोटे बड़े जो कि हिंदी मीडियम की पढ़ाई करते हैं, आप उनको Magnet Brains का हिंदी चैनल भी रिकमेंड कर सकते हो। तो कुल मिलाकर के अब Magnet Brains पर इंग्लिश और हिंदी दोनों ही मीडियम की पढ़ाई करवाई जाती है। तो अब किस बात की देरी है भाई, do visit our official website, कौन सी वाली, यही वाली, magnet brains dot com. Till then keep learning with Magnet Brains. Thank you for watching.